नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। दोस्तों आज की जो अपडेट है वह ECIL को लेकर है। आप में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है दो चीज़ों को लेकर, एक तो इसका सिलेबस क्या होगा, दूसरा एक ऐसी समस्या जिस पर मैं हमेशा से आप लोगों को सटीक जवाब देता हुआ आया हूँ कि हमने किसी और विभाग से अप्रेंटिस करी है, हमने अगर इसका फॉर्म फिल कर दिया क्या हमारा फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हमने ECIL से अप्रेंटिस नहीं करी है। तो इस पर भी हम चर्चा करेंगे। अप्रेंटिस से रिलेटेड आप लोगों को यहाँ पर किसी प्रकार की गलत इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है, तो सटीक जानकारी आप लोगों को प्रोवाइड करूँगा, क्योंकि इसका फॉर्म बड़ी मात्रा में यहाँ पर बच्चों ने दूसरे विभाग से अप्रेंटिस करने के बावजूद भी फिल किया है। यहाँ पर जो ट्रेड थी वो आप लोगों की इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक थी, सात वैकेंसी थी, इलेक्ट्रिशियन की छः, मशीनिस्ट की सात और फिटर की दस। कुछ बच्चों ने मेरे Hand Written Notes लिए, तो मैं इतना आप लोगों को श्योरिटी दूंगा कि अगर आप उसे अच्छे तरीके से पढ़ते हैं इन Hand Written Notes को, तो डेफिनेटली आप लोगों को एग्जाम में यहाँ पर आउटपुट मिलेगा। इस तरीके के Hand Written Notes हैं, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक देखकर इसे जो है बाय कर सकते हैं और अपनी फिटर और मशीनिस्ट की स्टडी में इजाफा कर सकते हैं। बाकी इलेक्ट्रिशियन और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक का मेरे पास अवेलेबल नहीं है, जो चीज़ अवेलेबल है वो मैंने आपको दे दी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब यहाँ पर जो जो चीज़ें थी, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें दे रखी थी नोटिफिकेशन में, वो सारी चीज़ें मैंने आपको अच्छे तरीके से बता दी है। एक कन्फ्यूज़न सबसे पहले आप लोगों के अप्रेंटिस को लेकर ही दूर करता हूँ। अगर आपने किसी भी विभाग से अप्रेंटिस करी है, चाहे वो सरकारी हो चाहे वो प्राइवेट हो, अगर आपने इस विभाग का फॉर्म फिल किया है तो यकीन मानिए कि आप लोगों का फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, आपका एडमिट कार्ड आएगा और आप लोगों को एग्ज़ाम भी देने दिया जाएगा। और अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो डीवी के टाइम पर आप लोगों को किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होने वाली है। ठीक है, इसमें as compare to other department बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं होगा, क्योंकि बड़ी मात्रा में बच्चों ने यहाँ पर फॉर्म ही फिल नहीं करा क्योंकि उनके पास अप्रेंटिस नहीं थी। ठीक है, मोस्टली चीज़ें मैंने आपकी क्लियर कर दी है। मैं सिलेबस के रिगार्डिंग आप लोगों को चीज़ें क्लियर करके दूंगा। डिपार्टमेंट हो सकता है कि आप लोगों को सिलेबस थोड़े समय बाद ऑफिशियल वेबसाइट पे दे दे, लेकिन अभी जो सिलेबस आप लोगों को दिखाऊंगा, जो पिछली वैकेंसी आई थी, जो इंस्ट्रक्शन इन्होंने एडमिट कार्ड में दिए थे, उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को बता देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग भी है, इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आपने इसकी फ़ी पे की है तो भाई एग्ज़ाम तो देने जाना पड़ेगा, क्योंकि वो फ्री का पैसा आप लोगों का नहीं है। सेंटर कहाँ पड़ेंगे, क्या होगा, ये सारी जानकारी आपको मैंने ऑलरेडी दे दी है। अगर मैं सिलेबस की बात करूं कि सिलेबस क्या है, तो सुन लीजिए। इसमें सिर्फ आप लोगों को as per the instruction of admit card आपको अपनी आईटीआई की ही पढ़ाई करनी है, अपने डिसिप्लिन से ही पढ़ाई करनी है। इसमें नॉन टेक्निकल डिपार्टमेंट डालता नहीं है। पहले जो एग्ज़ाम हुआ था उसी के बेसिस पे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं candidates have been allowed to attend the written test based on the information provided in the application. Permission to attending the written test only will not assure the selection to the post. इसमें आपका रिटन होगा, इसमें आपका स्किल टेस्ट होगा, तो ये मत सोचना रिटन टेस्ट के बेस पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। Written test 100 objective type question होंगे और 100 के 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और सारे आपकी ट्रेड यानी डिसिप्लिन से आएंगे। ये डिपार्टमेंट का पहले वाला सिलेबस है। अब डिपार्टमेंट इस बार आप लोगों को हो सकता है कि एडमिट कार्ड निकालने पर कुछ चीज़ें चेंज कर दे, लेकिन अभी तक जो रियलिटी है वो आप लोगों के सामने है। पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग आप लोगों को देखने को मिलेगी और पेपर ओ एम आर बेस पर होगा या फिर आप लोगों का सी बी टी बेस्ड होगा, ये डिपार्टमेंट जब इंस्ट्रक्शन देगा तो आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। तो मेरी साइड से ये जानकारी थी। जो बहुत ज़्यादा परेशान बच्चे थे, मैं बता दूं, सिर्फ आईटीआई की स्टडी करो बहुत अच्छे तरीके से, लेकिन नॉन टेक्निकल को भी छोड़ो मत, क्योंकि वो आप लोगों का अदर एग्जाम्स में काम आएगा। और नॉन टेक्निकल की वजह से बीआरसी में किस तरीके का हाल आप में से बहुत बच्चों का हुआ है, आप भली भांति जानते हैं। बाकी मेरी साइड से इतनी ही जानकारी थी। फिटर और मशीनिस्ट के Hand Written Notes, ED के हैंड रिटन नोट डिस्क्रिप्शन में जाकर एक बार नज़र जरूर मार लेना, सो that आप लोगों को एग्जाम में कुछ अच्छा करने को मिले। इसरो, बीएआरसी, एनपीसीएल या फिर जो आप लोगों का नोट प्रेस का एग्ज़ाम होता है, उसमें बच्चों को बहुत ज़्यादा इजाफा इन नोट्स की वजह से हुआ है। बाकी आशा करता हूँ कि जानकारी से आप लोग संतुष्ट होंगे। अभी भी अगर आप लोगों का कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में आप लोग मेंशन कर सकते हैं, डेफिनेटली आप लोगों को उसका जवाब मिल जाएगा। धन्यवाद।